नमस्ते किसान साथियों किसान साथियों, आप देख रहे हैं सोयाबीन की R V S M दो हज़ार ग्यारह डैश पैंतीस सोयाबीन वैरायटी। दोस्तों, मैं आज आपको इस वैरायटी की पूरी जानकारी बताने जा रहा हूँ। आप मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहे और वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, आपको मैं बताने जा रहा हूँ आर वी एस एम दो हज़ार ग्यारह डैश पैंतीस सोयाबीन वैरायटी के बारे में। दोस्तों, एक किसान भाई का कमेंट आया था कि पाटीदार साहब आर वी एस एम दो हज़ार ग्यारह डैश पैंतीस सोयाबीन वैरायटी का बीज दर कितना रखना है? तो किसान भाइयों, इसका बीज दर अगर बीघे से बात करें तो पंद्रह किलो बीघा और एकड़ से बात करें तो पैंतीस, तीस से पैंतीस किलो प्रति एकड़ इसका बीज दर रखना है। और एक किसान भाई का कमेंट आया था कि पाटीदार साहब, इस वैरायटी में फूल कितने दिन में आते हैं? तो दोस्तों, इस वैरायटी में फूल 40 से 45 दिन में इसमें फूल आने स्टार्ट हो जाते हैं और फूल आने के बाद इसका ग्रोथ भी चालू हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए। और दोस्तों, एक किसान भाई का कमेंट आया था कि पाटीदार साहब, इसमें फूल से कलियाँ कितने दिन में बनती है? तो दोस्तों, इसमें फूल से कलियाँ 50 से 55 दिन में बनना बनना चालू हो जाता है और इसमें बीमारियाँ बिल्कुल नहीं लगती है। ये देखिए दोस्तों, इसमें बीमारी बिल्कुल भी नहीं है, किसी प्रकार की कोई बीमारियाँ नहीं है। और आज इसको अट्ठासी दिन पूर्ण हो चुके हैं दोस्तों। आज दिनांक 22 सितंबर 2022 है और इसकी बुआई मैंने 24 जून 2022 को की थी। तो दोस्तों, अट्ठासी दिन में इसकी ये स्थिति है, आप खुद देखिए, इसका दाना भराव बिल्कुल कंप्लीट हो गई है ये। बस सिर्फ पंद्रह दिन में, पंद्रह से सत्रह दिन में इसकी हार्वेस्टिंग हो सकती है दोस्तों। इसमें पत्ते पीले पड़ने लग गए हैं, ये देखिए पत्ते पीले पड़ने लग गए हैं। मेरा अनुमान है कि इसमें लास्ट बीस दिन में इसकी कटिंग हो सकती है। तो दोस्तों, एक भाई का कमेंट आया था कि पाटीदार साहब, इसकी यह कितने दिन की वैरायटी है? तो दोस्तों, यह वैरायटी 100 से 110 दिन की है। अगर मौसम अच्छा रहे तो यह एक सौ बीस, एक सौ दस दिन में पक्के तैयार हो जाएगी, इसकी हार्वेस्टिंग हो जाएगी। अगर मौसम गड़बड़ हुआ पानी नहीं गिरा, सूख गई। मौसम से आपको पता है किसान साथियों कि सोयाबीन आठ दस दिन का अंतर हो जाता है। और दोस्तों, अगर एक किसान भाई का फ़ोन आया था कि पाटीदार साहब, इस यह सोयाबीन हार्वेस्ट से कट सकती है तो दोस्तों बिल्कुल किसान भाई का सही प्रश्न था कि हार्वेस्टिंग से यह वैरायटी कट पाएगी या नहीं। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये बिल्कुल हार्वेस्टिंग से कट जाएगी। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल हार्वेस्टिंग से कट जाएगी। इसका हाइट तीन से साढ़े तीन फीट का रहता है और हार्वेस्टिंग के लिए बहुत शानदार वैरायटी है। और दोस्तों, इस अभी इस दौर में मज़दूर मिलना मुश्किल हो जाता है, इसलिए हार्वेस्टिंग की वैरायटी तो यह बिल्कुल हार्वेस्टिंग की वैरायटी किसान भाई बात कर रहे थे तो बराबर दोस्तों हार्वेस्टिंग की वैरायटी है ये, ये देखिए। और दोस्तों इसका ग्रोथ भी काफ़ी शानदार है, ये देखिए इसका ग्रोथ। मैं आपको खेत के बीच की स्थिति बता रहा हूँ, ये देखिए RVSM दो हज़ार ग्यारह डैश पैंतीस सोयाबीन वैरायटी। और दोस्तों इसकी अगर बात करें कि इसके दाना भराव कितने दिन में होता है, ये देखिए तो इसका दाना भराव की बात करें तो इसका दाना भराव पैंसठ दिन में इसकी मतलब फूल से फलियाँ कंप्लीट हो जाएगी और सत्तर से पिचहत्तर दिन में इसका दाना भराना चालू हो जाता है, जो कि अस्सी से पिचासी दिन में दाना भर के कंप्लीट हो जाती है। और ये देखिए आज इसको अट्ठासी दिन हुए हैं, ये देखिए दोस्तों, मतलब फूल से फलिया में कन्वर्ट हो जाती है पैंसठ दिन में और पैंसठ से अस्सी दिन में यह इसका दाना भराव कंप्लीट हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए आज अट्ठासी दिन में ये देखिए फली कंप्लीट हो गई है। और इसमें गुच्छेदार फलियाँ आती है, ये देखिए दोस्तों, इसमें गुच्छेदार फलियाँ आती है और फलियाँ की साइज भी अच्छी है, शानदार है, ये देखिए। और इसमें पीला मोजक मतलब ये रोग प्रतिरोधक वैरायटी है, ये देखिए दोस्तों। और इसके अलावा किसी किसान भाई को और अधिक जानकारी चाहिए तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है triple nine three six eight two three four five. ये देखिए दोस्तों, पूरे खेत की स्थिति आपको बता देता हूँ। ये देखिए, मतलब शानदार वैरायटी है RVSM दो हज़ार ग्यारह डैश पैंतीस वैरायटी। ये देखिए, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए दोस्तों। और मेरे वीडियो में अगर और कुछ बाकी रहा हो कुछ जानकारी तो आप मुझे एक कॉल लगा के पूछ सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, अगर आपको स्प्रे या उर्वरक या अन्य कोई भी जानकारी पूछना हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर triple nine three six eight two three four five है। जय जवान, जय किसान।